RD Sharma solution class twelfth chapter five है algebra of matrices, very short answer questions. यदि ए ए आई जे एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, इस तरीके से ए आई जे है I square minus J square, then write whether A is symmetric और स्क्यू सिमेट्रिक। तो पहले मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि ये स्क्वायर मैट्रिक्स है और इसमें दिया नहीं है कि ये कितने बाय कितने का है, और ए आई जे, तो इसमें एक काम करना पड़ेगा हमें कि हम कोशिश करते हैं कि इसको एक टू बाई टू मैट्रिक्स ले लें, क्योंकि दिया नहीं है कुछ भी। तो अगर हम एक टू बाई टू मैट्रिक्स लेते हैं, जैसे मैं ये ले लूँ, ये एक रो है, दो दो रो है, ये पहला कॉलम है, दूसरा कॉलम है, तो इसको हम ए वन वन लिखते हैं, ये वन वन हो गया, ये ए वन टू होता है, ये दोनों हो गए, ए टू वन हो गया ये, और ए टू टू। तो इसमें जो ए आई जे, आई जो होता है वो रो नंबर है और जे जो है कॉलम नंबर, मतलब ये होगा रो नंबर और ये आपके कॉलम नंबर होंगे। तो हम क्या करेंगे कि इनके जगह ये वैल्यू रख देते हैं। कैसे रखेंगे, देखिए ए वन वन मतलब वन, ये one square minus one square, और ये वन और two, one square minus two square, ये two square minus one square, और ये two square minus two square. क्या बनेगा ये one, one square one square तो जीरो हो गया, टू स्क्वायर टू स्क्वायर भी जीरो हो गया, ये one square minus two square यानी कि one square minus two two four, तो माइनस थ्री हुआ, ये two square minus one, four minus one यानी कि थ्री। ठीक है साहब, ये ए हो गया आपका मैट्रिक्स। अब इसका ट्रांसपोज निकालेंगे, देखते हैं ए ट्रांसपोज ए के बराबर आता है और ए ट्रांसपोज अगर माइनस ए के बराबर आता है, अगर ये है तो सिमेट्रिक हो जाएगा, ये हो जाएगा तो स्क्यू सिमेट्रिक हो जाएगा। तो ए ट्रांसपोज निकालते हैं, रो को कॉलम में बदलेंगे, जीरो माइनस थ्री और ये थ्री जीरो ये यहां जाएगा। तो ये क्या हुआ, अगर इसे माइनस में बाहर ले लूं तो क्या बन जाएगा, यही बन जाएगा zero minus three three zero. इसका मतलब ए ट्रांसपोज किसके बराबर है, माइनस ए के बराबर। तो ये आपका स्क्यू सिमेट्रिक है, skew symmetric. For any square matrix write whether A A T is symmetric और स्क्यू सिमेट्रिक। तो अभी अभी हमने देखा जस्ट now A A T करके देखा हमने कि सिमेट्रिक है कि स्क्यू सिमेट्रिक है। तो हम इसको एक बार और करके देखते हैं कि ये जो ए ए टी है इस, इस, इस पूरे का बोला है, हमने पिछले तो ए लिया था ना, इसमें इसका पूरे का पूछा है कि क्या ये सिमेट्रिक होगा या स्क्यू सिमेट्रिक होगा। ध्यान रखिए कि जब हम ट्रांसपोज लेते हैं तो आप जानते हैं कि अगर किसी दो का ट्रांसपोज ले रहे हैं, जैसे ए इंटू बी इसका ट्रांसपोज कर रहे हैं, तो आप एक ही बात है कि ए का ट्रांसपोज कर लीजिए, बी का ट्रांसपोज करके मल्टीप्लाई कर दीजिए, लेकिन ये आगे आता है इसमें, यानी कि ए बी ट्रांसपोज की जो आपकी वैल्यू होगी वो होगी बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज। तो अगर इसका हम ट्रांसपोज करने चले तो हमारे पास क्या आएगा, पहले हम इसका ट्रांसपोज करेंगे, ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज और ए का ट्रांसपोज। अब किसी का रो कॉलम में बदल लिए, फिर कॉलम से फिर रो में बदल लिए, तो वो तो वही मैट्रिक्स आ जाएगा। अगर ए का ऐसे हम करेंगे तो वही दोबारा आ जाएगा, यानी कि ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज, यानी कि ए आ गया। ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज क्या होगा, ए होगा ना, ये हो गया और ये ए ट्रांसपोज है ही। कहने का मतलब कि इस ये इसका जब हमने ए ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज किया तो यही मैट्रिक्स दोबारा आ गई, इसका मतलब ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स बन रहा है। यदि ए ए आई जे एक स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो आपको वैल्यू लिखनी है sigma I A I I की। तो पहले आपको ये समझना होगा कि हम ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स मान के चल रहे हैं। हमारे पास अब मान लीजिए ए एक ए मैट्रिक्स है और मैं ये मान के चलता हूं कि ये जो ए हमारी मैट्रिक्स है ये वाली, इसमें दो रो है दो कॉलम है, दो रोज हैं दो कॉलम है। तो ये ए वन वन हो गया, ए वन टू हो गया, ए टू वन हो गया, ए टू टू हो गया, ठीक है। ए ट्रांसपोज करिए इसको, क्योंकि स्क्यू सिमेट्रिक का मतलब ये होता है कि जब ट्रांसपोज करेंगे तो नेगेटिव में आएगा, तो हम इसको ट्रांसपोज कर देते हैं रो को कॉलम में, ये रो कॉलम बदल जाएगी, तो ए वन वन हो गया, ये ए वन टू हो गया और ये रो ए टू वन हो गया, ए टू टू हो गया। कहने का मतलब ये है कि जहां ए वन टू था वहां ए टू वन आ गया, जहां पर ए आई, जहां ए वन टू था वहां ए टू वन आ गया, है ना, और जहां पर ए टू वन था ए वन टू आ गया। तो ये इसको ये लिख सकते हैं, जहां ए आई जे था वहां ए जे आई आ गया, लिख सकते हैं ना ए ट्रांसपोज में। लेकिन अगर ये सी स्क्यू सिमेट्रिक है, इसका मतलब ए ट्रांसपोज बराबर माइनस ए है, मतलब ये नेगेटिव है। तो ए आई जे किसके बराबर है, ए जे आई के, के बराबर तो है, लेकिन ये नेगेटिव में है क्योंकि ए ट्रांसपोज नेगेटिव ए के बराबर होता है। तो ये आई जे जे आई तो चेंज हो ही रहा है, साथ में नेगेटिव भी हो रहा है। यही कॉन्सेप्ट हम यूज करेंगे यहाँ पर। फिर से मैं आपको बता दूं कि जब हम इसका ट्रांसपोज करते हैं, रो और कॉलम बदलते हैं, तो आई का जे हो जाता है, जे का आई हो जाता है। इसलिए ए आई जे बराबर ए आई जे है अगर सिमेट्रिक होता, स्क्यू सिमेट्रिक है तो नेगेटिव हो जाएगा। अब हम मान के चलते हैं कि चलिए आई बराबर जे जब होगा, जैसे ए वन वन है, ए टू टू है, इसमें आई और जे बराबर है, तब क्या होगा, तो ए वन वन मतलब ए आई आई कर दीजिए इसको, या जे जे कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि इन्होंने ए आई आई कहा इसलिए हम आई आई कर लेते हैं, जहां आई और जे बराबर है तो जहां जहां ए आई जे होगा वहां आई लिख देंगे। ये किसके बराबर, माइनस ए आई आई, इसको यहां ले आइए, ए आई आई plus A I I बराबर ज़ीरो। तो ये टू ए आई आई बराबर ज़ीरो हो गया, है ना। अब इसको दोनों को टू से डिवाइड कर दिए तो ए आई आई बराबर ज़ीरो हो गया। अब आप सिग्मा कर लीजिए इसका। अब क्योंकि ये ज़ीरो ही है सिग्मा, ये कितने बार होगा, जितने बार भी ए आई आई, मतलब इसका सिग्मा मतलब ए आई आई यानी A one one plus A one two plus A one three ऐसे करके है, A A A one one A two two A three three ऐसे है। कितने बार भी आप करते रहिए जीरो जीरो ही तो आएंगे, तो ये आपका जीरो हो गया। Sigma I A I I equal zero, ये है इसका उत्तर। अब है अगर A I J skew symmetric matrix है then write the value of sigma I J A I J. तो देखिए स्क्यू सिमेट्रिक मैंने अभी आपको समझाया, बिल्कुल वैसे ही चलेगा ये। इसमें आपको मान के चलना है कि आपके पास एक ए मैट्रिक्स है, एक ए ट्रांसपोज करेंगे तो अगर जो भी ए आई जे यहाँ पर होगा वो ए जे आई बन जाएगा, यानी आई जे जे आई से रिप्लेस हो जाएगा, क्योंकि ये सिमेट्रिक है तो ये माइनस ए जे आई होगा, कहने का मतलब ए आई जे आपका नेगेटिव में ए जे आई हो जाएगा, बस ये समझना है आपको। और अगर इस आई और जे को मैं बराबर कर दूं तो ए आई आई बराबर माइनस ए आई आई, और जे को कर दूं तो ए जे जे बराबर माइनस ए जे जे, एक ही बात है। तो हम क्या करेंगे इसमें थोड़ा सा ये वाला ही कॉन्सेप्ट लगाएंगे, और मैंने अभी अभी आपको आ, करके दिखाया इससे क्या निकल के आया था, इससे निकल के आया था, मैं अगर इसको यहाँ ले लूँ तो ये आया था टू ए आई आई बराबर जीरो, टू से डिवाइड कर दीजिए तो ए आई आई बराबर जीरो, ये हमारा आया था, है ना। अब जब हम सिग्मा करेंगे आई और जे, देखिए ये sigma sigma I J A I J है, ये ये क्या होगा, सबसे पहले हम ये पहले ये जे है, देखिए तो इसका मतलब ये हुआ कि हम ऐड क्या कर रहे हैं, हम ऐड कर रहे हैं सारे के सारे। जैसे अगर हमारे पास ये मैट्रिक्स होता, मैट्रिक होता A one one A one two A two one A two two, तो हम बेसिकली ये एडिशन क्या कर रहे हैं, A one one plus A one two plus A two one plus A two two, ये तो कर रहे हैं। इसको अगर हम ऐसे लिख दें कि हम A one one plus A one two, और मैं इसको आगे इसलिए छोड़ रहा हूं क्योंकि ये A one three A one four, क्योंकि ये मैंने तो टू बाई टू लिया, ये तो एन बाय एन मैट्रिक्स है, कोई कितना भी बड़ा हो सकता है। प्लस ए टू वन है, A two one plus A two A two two कर दीजिए। अब मान लीजिए इसमें तीसरी रो भी है, three one A three two ऐसे करके, तो इसको ये भी जुड़ जाएगा, लेकिन ये कॉन्टिन्यूस चलता रहेगा, थ्री वन यहाँ नहीं रुकेंगे हम, क्योंकि फोर्थ फोर्थ रो भी हो सकती है यहाँ पर, फिफ्थ, कितने भी कॉलम हो सकते हैं। लेकिन अब आप देखिए कितने जो भी है, जिस जो भी ए आई आई है, जिसके भी आई आई मतलब जिसके भी ये बराबर है, जैसे A one one A two two A, यहाँ पर ए थ्री थ्री और लिख दीजिए अगर कहीं आएगा तो, ये सारे जीरो हो गए।
और ए वन टू किसके बराबर है? माइनस ए वन टू, क्योंकि A I J minus A I J के बराबर है, तो ये इसको नेगेटिव कर दीजिए। ए थ्री वन किसके बराबर है? जब अगर आपका A three two A one three जहां भी आएगा उसके बराबर है, नेगेटिव के बराबर। इसका मतलब सारे के सारे टर्म, ये देखिए, ये तो जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, और A one two A two one का नेगेटिव है, A one three A three one का नेगेटिव है, इसी तरीके से A three two A two three का नेगेटिव होगा, तो सारे कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो अल्टीमेटली आपका ये जीरो ही आएगा। If A and B are symmetric matrices, then write the condition for which A into B is also symmetric. Symmetric, इसको समझिए पहले। हम कह रहे हैं सिमेट्रिक है, A symmetric है, B symmetric है। A symmetric B symmetric का मतलब क्या होता है? जब हम A का ट्रांसपोज करेंगे तो A आ जाना चाहिए, और B का सिमेट्रिक का मतलब होता है जब B का ट्रांसपोज करेंगे तो B आ जाना चाहिए, है ना। Write the condition for which A B is also symmetric. तो ए बी सिमेट्रिक का मतलब क्या है कि ए बी का ट्रांसपोज करेंगे तो ए बी आना चाहिए, ये आना चाहिए। अब मैंने आपको अभी भी बताया था कुछ देर पहले, ए बी का ट्रांसपोज होता है बी ट्रांसपोज और ए ट्रांसपोज, तो इसकी जगह आप क्या लिख सकते हैं, बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज, है ना, बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज। और बी ट्रांसपोज क्या है, ऑलरेडी बी दिया हुआ है, और ए ट्रांसपोज क्या दिया, ए दिया हुआ है, तो बी ए बराबर ए बी। ध्यान रखिए जब मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन होता है तो ए बी और बी ए ये बराबर नहीं होते 99%, है ना। तो बी ए बराबर ए बी अगर बराबर है तो यही कंडीशन है कि ये भी सिमेट्रिक होगा, A into B. If B is a skew symmetric matrix then write whether the matrix A B A transpose is symmetric और स्क्यू सिमेट्रिक। चलिए इसको मैं इस तरीके से समझाता हूं। देखिए कैसे, कौन कौन सी वैल्यू आप कहां दे रहे हैं, है ना। तो इसको इससे समझाऊं कि हमको जो दिया है इसी को ले लीजिए आप सीधा, ठीक। ये आपको दिया है ए बी ए टी। अब ये स्क्यू सिमेट्रिक है या सिमेट्रिक का मतलब ये है, अगर ये इसी के बराबर आ जाए ए बी ए टी इसके बराबर आ जाए तो, तो ये सिमेट्रिक हो गई। अगर ये ए बी ए की पावर टी, ए की पावर टी, टी नहीं है, वो पावर नहीं है वो ट्रांसपोज के लिए, अगर ये माइनस के बराबर आ जाए तो आप कहेंगे स्क्यू सिमेट्रिक, यही तो कहेंगे, है ना। तो एक काम करते हैं, इसका ट्रांसपोज ही लेके चलते हैं। अब ट्रांसपोज का इसका हम ये सॉरी ट्रांसपोज किया ही नहीं हमने, ट्रांसपोज करेंगे, ये ट्रांसपोज करेंगे तो ये आना चाहिए, तो इसका ट्रांसपोज करते हैं, ए बी ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज, ठीक। अभी आप देखिए मैंने आपको कहा था ए बी का ट्रांसपोज होता है बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज, और यहां पर आप सी भी लगा दीजिए तो यहाँ सी ट्रांसपोज यहाँ जुड़ जाएगा, है ना। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका ट्रांसपोज यानी कि ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज, फिर इसका ट्रांसपोज, फिर ए का ट्रांसपोज। ये हम जानते हैं किसी का ट्रांसपोज का दोबारा ट्रांसपोज, रो को कॉलम में बदलिए फिर कॉलम को रो में बदल दीजिए तो वही मैट्रिक्स वापस आ जाता है, है ना। तो ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज ए हो जाएगा। अब बी ट्रांसपोज, देखिए बी आपको स्क्यू सिमेट्रिक दिया हुआ है, इसका मतलब बी का ट्रांसपोज माइनस बी के बराबर है, तो यहाँ पर आप कर दीजिए माइनस बी, माइनस को बाहर ले रहा हूं मैं। ए ट्रांसपोज, ए ट्रांसपोज क्या होता है, ए ट्रांसपोज ही रहेगा। तो आपने देखा जब इसका हमने ट्रांसपोज किया तो नेगेटिव ऑफ ए आ गया, और मैंने आपको बताया था कि अगर ये आता है तो ये स्क्यू सिमेट्रिक हो गया, तो इसका मतलब ये स्क्यू सिमेट्रिक है। If B is a symmetric matrix then whether the matrix this is symmetric और स्क्यू सिमेट्रिक। तो ये तो आप डायरेक्ट कर लेंगे। अगर ये देखिए, अगर इसमें ये बी ये स्क्यू सिमेट्रिक था तभी बी ट्रांसपोज माइनस बी आया था। अगर बी उस केवल सिमेट्रिक होता तो ये माइनस बी नहीं आता, इसका मतलब ये पहली कंडीशन प्रूव हो जाती, तो ये आपका सिमेट्रिक होता। तो यहाँ पर ये सिमेट्रिक है, ध्यान रखिएगा, इसका उत्तर सिमेट्रिक है। बिल्कुल वैसे ही करेंगे जैसे मैंने आपको समझाया। If A is a skew symmetric and n belongs to capital N such that A raise n का ट्रांसपोज बराबर लैम्डा A का A raise n, write the value of lambda, write the value of lambda. Okay, तो सबसे पहले देखिए इसमें कुछ आपको बाकी चीजें नहीं समझनी, जो जो दिया वो लिखना है। देखिए सबसे पहले क्या चीज दी है, ए स्क्यू सिमेट्रिक है, इसका मतलब ए का ट्रांसपोज आपका नेगेटिव ए आएगा, राइट। अब आइए इस पे, ये क्या दिया हुआ है, ए की पावर एन और उसका ट्रांसपोज, ठीक है जी। अब आप जानते हैं कि किसी भी ये पावर है, ये पावर कितनी भी हो सकती है, तो ये ट्रांसपोज पावर नहीं है, ध्यान रखिएगा ये पावर नहीं है, ये पावर है। तो आप ये ट्रांसपोज पहले कर लीजिए फिर पावर लगा दीजिए, क्योंकि ट्रांसपोज का मतलब क्या हुआ, रो को कॉलम में बदलना। अब रो को कॉलम में बदल के पावर लगाइए, चाहे रो रो और कॉलम को वैसे रहने दीजिए, पावर लगाइए, एक ही बात है। तो इसको हम लिख सकते हैं पहले ट्रांसपोज कर लीजिए फिर पावर लगा दीजिए, राइट, यहां तक ठीक है। अब ये जो चीज दी हुई है, ये ए की पावर टी, ये आपको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, माइनस ए के बराबर है, यहाँ माइनस ए रख दीजिए, ठीक जी, ठीक है जी। अब इसको आप लिख सकते हैं माइनस वन की पावर एन और ए की पावर एन, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये तो आप लिख सकते हैं, किसी किसी को किसी भी वैल्यू को लिख सकते हैं। जैसे माइनस थ्री पावर टेन है, माइनस वन की पावर टेन और थ्री की पावर टेन लिख सकते हैं, माइनस वन की पावर एन और ए की पावर एन हो गया, तो माइनस वन की पावर एन ए की पावर एन, और ये किसके बराबर बताया हुआ है, लैम्डा ए की पावर एन, तो ये तो कॉमन हो गया, हटा दीजिए, तो लैम्डा कितना आ गया आपका, माइनस वन की पावर एन, ये इसका उत्तर हो गया, ये इसका उत्तर है।
If A is a symmetric matrix and n belongs to capital N, write whether A raise n is symmetric or skew symmetric or neither of these two. इसमें भी हम यही करेंगे। देखिए A आपका सिमेट्रिक मैट्रिक है तो A का ट्रांसपोज A के बराबर हो गया, पहली कंडीशन तो ये हो गई आपकी। A write whether this is symmetric और स्क्यू सिमेट्रिक। अगर A की घात n, A की पावर n, इसका ट्रांसपोज A की पावर n के बराबर होता है तो ये होगी सिमेट्रिक, ठीक। और a की घात n या a की पावर n, इसका ट्रांसपोज करें और ये माइनस a की पावर n आ जाए तो आप कहेंगे स्क्यू सिमेट्रिक। ये दोनों ध्यान रहेगा, इसी को हम यूज करने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। अब बहुत ध्यान से देखिएगा इसमें हमारा स्टेप्स क्या होंगे। स्टेप्स इस तरीके से हो रहे हैं हमारे कि हम इसका ट्रांसपोज कर रहे हैं। अभी अभी मैंने आपको बताया कि हम जब ये ट्रांसपोज करते हैं तो a की पावर, इसका ट्रांसपोज हम जब करेंगे a की पावर n और इसका ट्रांसपोज, तो मैंने आपको अभी अभी बताया था कि हम रो को कॉलम में तब्दील करके तब ट्रांसपोज, तब पावर लगाएं या बगैर ट्रांसपोज के पावर लगाएं, बात सेम ही रहेगी। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, यहां कर दिए। ये पावर नहीं है, T is not a power, N is a power. तो A की power T, A power T बोल रहा हूं, वैसे वो A transpose है की पावर n। अब A T क्या दिया हुआ है, A दिया हुआ है, तो इसकी जगह A लिख दीजिए, ये हो गया। A जब इसका हमने ट्रांसपोज किया, जब इसका हमने ट्रांसपोज किया और क्या निकल के आ गया की पावर n, तो मैंने आपको क्या बताया था, जब ये इसका ट्रांसपोज करेंगे और यही आ जाए तो सिमेट्रिक है, नेगेटिव आएगा तो स्क्यू सिमेट्रिक हो जाएगा। नेक्स्ट वाला है आपका, if A is skew symmetric matrix and n is a even natural number, write whether A n is symmetric or skew symmetric matrix or neither of these. देखिए अभी अभी बिल्कुल सेम हमने क्वेश्चन किया है, बिल्कुल सेम। अब इसको, इसका क्राइटेरिया समझिए क्योंकि बाकी सारे आप देख चुके हैं। यहाँ पर एक छोटी सी चीज नई ऐड की गई है, वो है n is a even natural number. देखिए a आपका स्क्यू सिमेट्रिक है, इसका मतलब a का ट्रांसपोज माइनस a के बराबर आएगा। ये पहली चीज हो गई, पहली कंडीशन हो गई आपकी। N is a even natural number, write whether A raise n is symmetric और स्क्यू सिमेट्रिक और नाइदर ऑफ these two. तो अगर A raise n का ट्रांसपोज हम लेते हैं और ये A raise n आ गया तो, तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स हो जाएगा। A raise n इसका हम ट्रांसपोज लेते हैं और ये माइनस ए की पावर n आया तो ये स्क्यू सिमेट्रिक हो जाएगा। क्लियर? तो हम अपना स्टेप शुरू करते हैं। हम क्या करेंगे, हमको इसका ट्रांसपोज निकालना है। तो A raise n की पावर, पावर नहीं है ट्रांसपोज, ये क्या होगा मैंने आपको बताया, या इसका पहले ट्रांसपोज करके पावर लगाएं या, या पावर लगा के ट्रांसपोज करें, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसको आप अंदर ले सकते हैं। इसको कैसे, ए टी और ये एन, क्योंकि A raise T minus A के बराबर दिया हुआ है तो इसकी जगह माइनस ए लिख दीजिए।
है ना, की पावर एन। इसको कैसे लिख सकते हैं, माइनस वन की पावर एन और ए की पावर एन। देखिए ये जो दिया है एन, आपको दिया है इवन नेचुरल नंबर, तो माइनस वन की पावर इवन मतलब टू है या फोर है या एट, सिक्स है, एट है, ऐसे है, तो हमेशा ये पॉजिटिव आएगा। माइनस वन स्क्वायर क्या होता है, पॉजिटिव वन होता है, तो ये नेगेटिव तो कभी भी नहीं आएगा, हमेशा पॉजिटिव आएगा। इसका मतलब ए की पावर एन आएगा। तो मैंने आपको क्या बताया था, जब ए की पावर एन आएगा तो क्या होगा, ये सिमेट्रिक होगा। हाँ, अगर ये ऑड, ऑड अगर ये दे देते ऑड नेचुरल नंबर, तो ये आपका स्क्यू सिमेट्रिक हो जाता, लेकिन इस वाले केस में ये सिमेट्रिक है क्योंकि एन इवन नेचुरल नंबर दिया हुआ है। सेम चीज यहां पर हो रही है, बिल्कुल सेम। अभी मैंने आपको समझाया कि अगर ये, ये अगर इवन है तो, तो ए की पावर एन आएगा, ये अगर ऑड है तो क्या आएगा, माइनस ए की पावर एन, माइनस ए की पावर एन पे ये स्क्यू सिमेट्रिक हो जाएगा। तो बिल्कुल सेम चीज यहाँ करनी है आपको, बिल्कुल सेम चीज बताना है, बस ये जो माइनस वन मैंने आपको बताया कि पावर एन, ये क्योंकि यहाँ ऑड है तो ये हमेशा नेगेटिव आएगा, और नेगेटिव आएगा तो ये स्क्यू सिमेट्रिक रहेगा। आ, ये जो सवाल है इसको हम करते हैं अगली बार, तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आपसे।